आईए दोस्तों आपका एक नजर की इस चैनल में स्वागते चलिए आज हम आपको कीवी का गीचा लगाते हुए दखाएंगे तो सबसे पहले हम बताएंगे कि आज हम हरीपूर धार में पहुंचे हैं वहाँ पे जो हम कीवी का गीचा लगा रहे हैं तो अब हम आपको पौधा लगाते हुए दखाएंगे कि पौधा किस ढंग से लगाना है हमने और किस ढंग से पौधा लगा जाता है तो आप बड़े राम से देखिए और हम आपको पौधा लगाते हुए दखाएंगे कि तैसे भी हमने मतलब लगाना है तो आप उस में मैं खुद देखें किस टंग से ये पौदा लग रहा है ताकि आपको भी जो है ये कल कदा के लिए लगाने के लिए बिल्कुल सही रहेगा तो ये है हरीपूर धार का जो है काफी बड़ा गाउं शेहर अब हम अब खुद खाते हैं कि ये जो है बिल्कुल हमने जो खड़ा किया था और बंद किया रही है इसका जो ही पीज सेंट्र रखा है तो अब हम इस सेंट्र को नकाल देंगे और अब हम क्या करेंगे इसको यूँ खोद देंगे अब यह देखिए इस टाइमर अब इस खटे को आप देखिए इस टाइमर यह थेंच जो है जबीन से निचे जो है हमारा पौदा लग रहा है और यह रहा हमारा पौदा तो हम इसको इसकी जड़ है हमें इसको कि दरुदर मोडेंगे नहीं इसको हम कैसे लगाएंगे यह यह देखिए आप यहां पर भी लगाते हुए इस डंग से और हमने यह इसमें मिट्टी डाल दी मिट्टी डालने के बाद हम सिर्फ ज्यादा नहीं करेंगे इसको इतना रखेंगे अभी फिलहाल और इसको हम ऐसे दबा देंगे थोड़ा तो यह हमारा पौदा लग चुका है अब हम आपको को और पौदा दिखाते हैं लगाएं अब हम आपको इस तरफ जो है दिखाएंगे यहां पे भी हम इसी डंग से जो है खोड़ देंगे अब यह देखिए यह छे इंच जो है हमने नीचे जो है किया है छे इंच हमारा नीचे चला गया तो हम इस पौदे को इस डंग से लगाएंगे यह देखिए यह लगा दिया अब हम इसमें यह मिट्टी डालेंगे इधर से यह यह हमारा पोदा अब लग चुका है और इसको यह से उदबादेंगे थोड़ा थोड़ा ज्यादा ने ही आप सिरफ हम आपको एक पोदा और लगाएंगे पहते हूं यह देखिए इस लंग समने इस पोदोल गाना लेकर न इतने ले जाना हमने इसको और इसको इतना दबाएंगे हम यह देखिए ज्यादने हम इसको यह इसका ऐसे रखेंगे यह हमने पोदा लगाया और इस रंग से पोदा लगना चाहिए तो अब आप भी इसको देख सकते हैं ताकि पानी भी इसमें कम लगेगा और पोदा भी हमारा बिल्कुल सही लगेगा तो चलिए अब हम इनसे भी पूछते हैं और इनसे जो हम पोदा लगवाना चाहरे है और लगा रहे यह भी भाई साब जिनका भीचा लग रहा है तो इनसे भी हम कहेंगे कि थोड़ा और जराक थोड़ा गैरा खोद कर थोड़ा सा हाँ इतना जो है अब यह बिल्कुल सही है अब इस ढंक से पौदा हमने सीधा रखना है उपर भी और मेटी जो है इसमें ऐसे डालनी है और इसी ढंक से थोड़ा सा इसमें दुबाना है थोड़ा इसको और दुबाना है थोड़ा सा आप इसमें जो है आप अंदर इसमें गुड़ाई दे दें थोड़ी सी गहराई ताकि जिसमें आपका पानी रह सके इसको हम इस ढंक से इ बस ये इसका ये चा चीज है इस डंग से जो हम इस पौदे को रखेंगे अब दूसरा पौदा भी हम दखाते हैं आपको अब ये देखिए यहाँ पे भी पौदा लग चुका है और बस इतना जो है इसी डंग से जो है आप लोगों ने भी सबने जो है पौदा लगाना है और पानी के लिए बस सिर्फ इतना ही रखना है इसको इतना सीधा भी नहीं करना है ताकि जो हमारा पानी कहीं बाहर न चला जाए बस इतना इस डंग से जो है ये पौदा लगना चाहिए तो ये देखिए इस डंग से जो है ये हमने इनको भी जो है पौदा लगाना जो हमने बता दिया है कि किस डंग से जो है पौदा लगाना है इस डंग से जो है ये पौदा लगेगा और ये जो है छोटा जो है तौलिया भी बन चुका है तो चली हम आपसे पूछते हैं पूछना चाहते हैं आप हमें थोड़ी जानकारी हमारे एक नजर की चानल के माध्यम से दें हम कीवी के बारे में आपसे पूछना चाहते हैं कि आप यह क्या लगा रहे हैं इस वक्त है कि हमने चैनलों में देखा है कि कीवी का बगीचा अच्छा चलता है अच्छा होता है तो इसलिए हम भी एक जड़ा इतने दूर से मंगाए है पोदे हम भी ट्राइल ले ले लें क कि कैसे बगीचा चलना या नहीं चलना तो आपको यह कितने में यह पौदा वहां से मिला जहां से आपने मंगा यह यह बगत अच्छी जान कर दिया आपने बहुत धन्याबाद आपका तो यह देखिए कि इस टाइम काफी बुड़ा यहां पर जो है गांँ है और बड़े खेट है काफी बड़े खेट है जो मतलब आगे तक जहां तक भी देखें वहां तक नजर खेट खेती तो चलि भी हम ऐसे वीडियो आपको दुखाएंगे और दूसरा बगीचा और जब कहीं लगेगा और यह बगीचा जो है आज 24 तारिक 24 फरवरी 2024 को जो यह पूर देर लग रहे हैं तो इस फरवरी में आप पूरे इसमें जो है पूरे आप लगा सकते हैं थैंक यू दोस्तो धन्यवाद